Hey guys, welcome back to my channel. आप देख रहे हैं Anu Tanu motor driving training school. तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to control gear. बहुत सारे कस्टमर का ये प्रॉब्लम रहता है कि वो ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद भी वो गियर को सही से एडजस्ट नहीं कर पाते हैं। तो आप अगर गियर आपका लगाने में फंस जाता है तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। आज के बाद आपका गियर कभी भी नहीं फंसेगा। तो दोस्तों हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इस टॉपिक पर बात करेंगे, आपका जो गियर लगाने का तरीका है वो बैड हैबिट कैसे है। सबसे पहले अभी गाड़ी ये न्यूट्रल में है और आप लोग जो गियर लगाते हैं, सपोज that एक गियर में लगाना है तो आपने क्लच लिया, ये, ये ऐसे लगा देते हैं, ये बैड हैबिट है। से, सेकंड गियर जब लगाने को होता है तो आप ये आ जाते हैं। थर्ड गियर लगाना है ये, फोर गियर ये, फाइव गियर ये, रिवर्स। यानी मेरा कहने का मतलब है कि ये इसमें जो गियर बॉक्स में होता है ये मैग्नेट प्रॉपर्टी पे चलती है। कोई भी इंसान हमेशा सोचता है कि हम स्टेबल रहें, वो हम कोई भी इंसान हमेशा सोचता है कि हम कोई काम ना करें, सोए रहें। तो सेम इसका ही भी वही रूल पे काम करता है। ये हमेशा चाहता है कि हम न्यूट्रल रहें। इसमें मैग्नेट प्रॉपर्टी रहता है, वो सेंटर में हमेशा स्टेबल रहना चाहता है। तो इसको जब आप गियर लगाइए तो आप ये फोर्स लेके आप जाइए। अभी हमारा गाड़ी न्यूट्रल में है, अभी हमें एक गियर पर जाना है, तो ये यहाँ से आप अधिक क्लच लिए और ये जब न्यूट्रल में है तो आप थोड़ा सा ऐसे फोर्स लीजिए। ये हाथ का डायरे फोर्स लगाने का डायरेक्शन ये होना चाहिए। आप यहाँ न्यूट्रल में है, न्यूट्रल से ये फोर्स लीजिए, ये अब मतलब कभी तीन में जाएगा ही नहीं। लेकिन आप लोग का जो लगाने का तरीका है तो आप लोग ये यू लगा देते हैं, तो ऐसे ये तीन गियर में गाड़ी चला जाता है और गाड़ी का कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन जो होता है बिगड़ जाता है, इसके वजह से गाड़ी बंद हो जाता है। तो जो चीज़ें हम बता रहे हैं उसको आप अपने जीवन में उतार लीजिए। फिर आप जब वन गियर पे हैं तो आप जो गलती करते हैं ये सेकंड गियर पे ही आ जाते हैं। आप जो फर्स्ट गियर पे हैं तो आप ये, ये हाथ का डायरेक्शन ये होना चाहिए, फोर्स थोड़ा सा लीजिए और ये आइए, वो कभी अब चार में जाएगा ही नहीं।
लेकिन आप लोग का ये तरीका क्या है, दो गियर में आने का, ये यू कर देते हैं तो उसमें चार गियर में चला आता है गाड़ी। तो ये वन से अगर दो पाना है तो ये हाथ का डायरेक्शन ये होना चाहिए, फोर्स ये ऐसे लीजिए, ठीक है। तो ये कभी अब चार गियर में जाएगा ही नहीं। तीन तीन में लेना है तो थोड़ा सा आप ये पुश कीजिए, फिर ये बिल्कुल हाथ का डायरेक्शन ये होना चाहिए, स्ट्रेट होना चाहिए बिल्कुल, वो कभी एक में या पाँच में जाएगा ही नहीं, स्ट्रेट होना चाहिए। फिर उसी का अपोजिट हमें चार में आना है, ये बिल्कुल उसके अपोजिट पाँच में आना है तो पाँच में भी आप लोग गलती क्या करते हैं, ये थोड़ा सा ये फोर्स लेना है, हाथ का डायरेक्शन ये होगा और ये पाँच में रिवर्स आना है तो आपको ऐसा ही आना है, ये आपको थोड़ा सा फोर्स लिए रहना है, मतलब थोड़ा सा आपको फोर्स लेना है जिस डायरेक्शन में जाना है। लेकिन आप लोग का क्या है, तीन अगर तीन से अभी तीन से है पाँच में जाना है तो आप लोग यू कर देते हैं। रिवर्स में आना है, अगर पाँच में है रिवर्स में आना है, डायरेक्ट ऐसे चलाते हैं, उस सिचुएशन में गाड़ी चार में चला आता है। जब तक आप थोड़ा सा ये फोर्स लेके नहीं आइएगा, अभी ये पाँच में है तो आपको थोड़ा सा ये हाथ का डायरेक्शन ये होना चाहिए, फोर्स थोड़ा सा ये डायरेक्शन में होना चाहिए, तब ये गाड़ी बिल्कुल रिवर्स में आएगा। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए आज का वीडियो हम यहीं पे समाप्त करते हैं। हमारा जानकारी आपको कैसा लगा आप लोग कमेंट कर बॉक्स में ज़रूर बताइए, और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और that's thank you, thank you for watching.